Hello dear friends, इस वीडियो में हम active passive voice का exercise करेंगे। इसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, उसके बाद उसको, उसका यहाँ पे सॉल्यूशन है। तो ये ट्रू है या फॉल्स है ये आपको बताना है। यदि ये फॉल्स है तो फॉल्स क्यों है, और उसको हम करेक्ट करके देखेंगे कैसे वो passive voice सही सही बनेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सेंटेंस देखिए, ये active voice है। आई ईट मैंगोज़, मैं आम खाता हूँ। इसका अगर हम पैसिव बनाते हैं तो क्या होगा कि आम मेरे द्वारा खाया जाता है। तो इसको देखते हैं सही है या नहीं। Mangoes are eaten by me, क्या ये सही है? देखो passive voice बनाते हैं तो हम ऑब्जेक्ट को देखो, तीन चीज़ें होती हैं english सेंटेंस में, एक होता है सब्जेक्ट, एक होता है वर्ब और एक होता है ऑब्जेक्ट। तो जब हम passive voice बनाते हैं क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को शुरू में लिख देते हैं। उसके बाद हम पे इस मेन वर्ब के हिसाब से यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब और वर्ब का थर्ड फॉर्म लेते हैं, और उसके बाद बाई, उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट को
ऑब्जेक्टिव केस में लिखा जाता है।
जैसे यहाँ पे आई का मी हो गया है, तो ये सही है, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, ट्रू है, ये ये सेंटेंस ट्रू होगा, फॉल्स नहीं होगा। चलिए दूसरा देखते हैं। She eats mangoes, वह आम खाती है। तो इसका यहाँ पे मैंगोज़ हो गया, ये सही लग रहा है। उसके बाद आर लिख दिए क्योंकि ये प्लूरल है इसलिए हमने यहाँ पे आर लगा दिया। ये फर्स्ट फॉर्म में है ईट्स, तो आर सही लग रहा है। ईट्स का ईटन हो गया है। फिर बाई she, अब ये क्या सही है? देखिए यहाँ सी, सी का क्या सी होगा? नहीं, सी एक सब्जेक्टिव फॉर्म में है, ये क्या है सब्जेक्टिव फॉर्म में है, इसको हमको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में यहाँ पे हर करना पड़ेगा। सी का ऑब्जेक्टिव फॉर्म आ जाता है हर। यदि ये हर होता तो सही होता, अभी ये क्या है फॉल्स है। यदि यहाँ पे हर होता तब ये ट्रू होता। तीसरा, आई ईट अ मैंगो, मैं एक आम खाता हूँ, तो mango is eaten by me, तो ये क्या सही है? Mango is eaten by me, mango यहाँ आ गया। अब ये मैंगो चूँकि सिंगुलर है तो यहाँ पे इज़ लिया गया है क्योंकि प्रेजेंट टेंस है। उसके बाद यहाँ पे ईटन बाई मी, ये भी सही है, ट्रू है ये, mango is eaten by me. अच्छा एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पे ए नहीं लिखाया है तो ये गलत होगा क्योंकि यहाँ पे अ मैंगो होना चाहिए ना, यहाँ पे अ मैंगो है तो यहाँ पे अ मैंगो होता तब ये सही होता, तो ये फिर ट्रू नहीं होगा, ये क्या होगा, ये फॉल्स होगा क्योंकि यहाँ पे ए नहीं है। ए लगाने के बाद ये सही होगा। यदि हम इसको सही करके लिखें तो ये ऐसा बनेगा, a mango is eaten by me, ये सही होता। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। राम ईट्स अ मैंगो, तो यहाँ पे आ तो सही लग रहा है, आ आ गया पहले, फिर मैंगो भी सही है। अब अ मैंगो, फिर यहाँ पे आर लगा हुआ है, देखिए अगर मैंगो एक ही है तो यहाँ पे आर नहीं होगा, इज़ होगा टेंस के हिसाब से। यदि प्रेजेंट टेंस है तो आर या फिर इज़ में से लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे इज़ होना चाहिए था। और कुछ मिस्टेक है क्या? ईटन बाई ही, यहाँ पे ही होगा क्या? यहाँ पे राम है, यहाँ पे ही नहीं, ही नहीं होगा, यहाँ पे मैंगो ईटन बाई राम ही होगा। अगर ये ऐसा होता तो ये सही होता, तो ये फॉल्स है, ये भी अभी फॉल्स है, इसमें दो मिस्टेक थे। नेक्स्ट, They eat a mango, वे आम खाते हैं, तो अ मैंगो शुरू में आ गया, फिर अ मैंगो इज़, इज़ भी ठीक है। ईट का एट, एट सेकेंड फॉर्म होता है, अगर ये ईटन होता तो सही होता, यहाँ पे एट लिखा हुआ है, ईट का second form ate by them, them तो सही है, दे का देम होता है ऑब्जेक्टिव केस, तो यहाँ पे एक मिस्टेक था, इसलिए ये भी क्या है, ये भी होगा फॉल्स। चलिए चलते हैं नेक्स्ट exercise की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आई एट मैंगो। अब ये पास्ट टेंस में आ गया है, एट लिखा हुआ है, तो इसका कैसे बनेगा, a mango is eaten by me, क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? देखिए यहाँ पे इज़ लगा हुआ है, ये पास्ट टेंस है, अगर इसका हम सही बनाएंगे तो ये ऐसे बनेगा, a mango was, a mango was आ जाएगा, वाज ईटन बाई मी। ऐसा अगर होता तब सही होता, नहीं तो ये भी क्या है, ये भी फॉल्स है। नेक्स्ट देखते हैं, शी एट मैंगोज, इसका शुरू में आ जाएगा मैंगोज, सही है। अब मैंगोज के बाद वाज लगा है, देखिए ये है प्लूरल, वाज सिंगुलर में यूज़ होता है, वाज मतलब था होगा, तो ये मैंगोज है तो यहाँ पे वर होना चाहिए था, तब ये सही होता। बाकी सब तो सही है, ईटन बाई हर, ईटन है थर्ड फॉर्म है, एट का ठीक है, बाई है ये भी सही है, शी का हर हो गया है ये भी सही है, तो ये एक मिस्टेक था, अगर ये होता सही, वर होता तो सही होता, तो ये भी फॉल्स है। नेक्स्ट देखते हैं तीसरा, I will eat a mango, ये फ्यूचर टेंस में आ गया, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, तो अ मैंगो शुरू में आ गया, सही है। उसके बाद विल, विल लिखा हुआ है, ये भी सही लग रहा है। ईटन बाई मी, अब देखिए यहाँ पे क्या मिस्टेक है, यहाँ पे आप मिस्टेक ढूंढ के देखिए, आपको एक मिस्टेक लगेगा, यहाँ पे विल बी होना चाहिए था, यहाँ पे यदि यहाँ पे विल बी होता ना, a mango will be eaten by me, future tense में, फ्यूचर इंडेफिनिट में हमको Passive voice बनाते हैं तब बी का प्रयोग करना पड़ता है कि आम मेरे द्वारा खाया जाएगा, तो ये फॉल्स होगा क्योंकि इसमें बी मिसिंग है। नेक्स्ट देखिए, दे विल ईट मैंगोज, तो मैंगोज यहाँ पे आ गया, सही है। आर, मैंगोज प्लूरल है तो हम आर लगाए हैं, लेकिन यहाँ पे तो विल है, तो हमको इसके हिसाब से हेल्पिंग वर्ब लेना पड़ता है कि इस टेंस में कैसा हेल्पिंग वर्ब है। तो ये विल लगाया तो हम यहाँ पे आर नहीं ले सकते क्योंकि प्रेजेंट है, ये फ्यूचर है, यहाँ पे विल ही होना चाहिए था। मैंगोज विल बी, विल इसमें भी लगा है, सही है, और ईटन थर्ड फॉर्म भी लगा है ईट का, ठीक है, बाई देम, दे का देम, ये अगर विल होता तो ये सही हो जाता है, ये अभी फॉल्स है। नेक्स्ट देखते हैं, I did not eat mangoes, अभी निगेटिव सेंटेंस आ गया, डिड नॉट, मैंने आम नहीं खाया था, आम नहीं खाए थे। और इसके बाद Passive voice जब बनाएंगे तो मैंगोज़ का इधर आ जाएगा, सही है लग रहा है ये तो। उसके बाद mangoes did not eaten by me, ये तो सही है, बाई भी सही है, ईटन भी सही है, नॉट भी सही है, डिड सही है क्या? देखिए डिड यहाँ पे मैंगोज़ के साथ डिड नहीं जम रहा है, इसके साथ होना चाहिए था मैंगोज़ वर, ये पास्ट टेंस में है और प्लूरल है तो वर का प्रयोग करें किया गया है यहाँ पे, तो यहाँ पे वर होता तो सही हो जाता, अभी ये फॉल्स है।
तो इस तरह से टोटल पाँच पाँच दस एक्सरसाइज किए हम आज। इसके बाद और भी बहुत सारे passive voice में होते हैं चेंज करने के लिए। एक, अ, जेरंड को चेंज करते हैं, जेरंड को, और इसके साथ इम्परेटिव सेंटेंसेस होते हैं। इन सबको, इन सबको कैसे सॉल्व किया जाता है ये भी मैं आगे के वीडियोज़ में आपको बताऊंगा। अभी आप इसको एक्सरसाइज करिए। और इसके अलावा आपको और किसी टॉपिक में passive voice में अगर आपको वीडियो चाहिए एक्सरसाइज के लिए तो मुझे कमेंट करिए, मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। और इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री चैनल है, इसको बस आपको सब्सक्राइब बटन को ऐसे प्रेस करना है। ये फ्री चैनल है, आप इसमें बहुत सारे english के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, ताकि आपको अच्छे से अच्छे वीडियोज़ इस चैनल पर मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।